नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि जोकलेव 625 टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है, जोकलेव 625 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और जोकलेव टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि जोकलेव टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए जोकलेव 625 एक ब्रैंड नेम है, जोकलेव 625 टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, जोकलेव टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन अमोक्सिसिलिन 500 mg और पोटाशियम क्लेविलेनिट 125 mg होता है, जोकलेव टाबलेट एक एंटिबायोटिक दवा है। जोकलेव टाबलेट का उप्योग शरीर में बैक्टिरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है। लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्टर जोकलेव टाबलेट को लेने की सला दे सकता है। सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में जोकलेव टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में जोकलेव टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बध़जमी होना, तवचा पर रैशेस होना, तवचा पर खुजली होना, पेट में दर्ध होना और दस्त होना आधी साइड इफेक्ट्स जोकलेव टैबलेट की वज़से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की जोकलेव टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, जोकलेव टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक् जोकलेव टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको जोकलेव टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की जोकलेव टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। जोकलेव टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने जोकलेव टैबलेट को लेने की सला दी है। क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक Zoclave Tablet को लेने से Antibiotic Registance हो सकता है और Antibiotic Registance होने पर वो Antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और Zoclave Tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है इसलिए आपको जोकलेव टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए। जोकलेव टैबलेट वाइरल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में जोकलेव टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को Amoxicillin, Potassium Clavulinit, Penicillin Antibiotic या Cephalosporin Antibiotic दवाओं से एलर्जी है, तो ऐसे व्यक्तियों को Zoclave Tablet का सेवन नहीं करना चाहिए, और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए, वैसे Zoclave Tablet, Pregnant महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है, और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी Zoclave Tablet का सेवन करना सुरक्षित है, इसलिए डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Zoclave Tablet को लेने की सला दे सकता है, वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका Zoclave Tablet से संबंधित कोई प्रशन है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.